नमस्कार बच्चों, आज हम पृथ्वीराज रासो की भाषा पर चर्चा करते हैं। भाषा की दृष्टि से पृथ्वीराज रासो एक अत्यंत ही विवादग्रस्त ग्रंथ रहा है। डॉक्टर विपिन बिहारी त्रिवेदी ने चंद्रवरदाई और उनका काव्य नामक कृति में रासो की भाषा विषयक विशेषताओं का उद्घाटन करते हुए कहा है, भाषा शास्त्री को यदि भारत की गौड़ी भाषाओं की अभिसंधि देखनी हो तो रासो से अधिक चमत्कृत करने वाला कोई दूसरा ग्रंथ उन्हें नहीं मिलेगा। विभिन्न भारतीय भाषाओं संध्या में उसे अनोखे और क्रांतिकारी सिद्धांतों के नियमन का अवसर स्थल स्थल पर आएगा। आगे वे लिखते हैं कि इस भाषा की परीक्षा करने पर कठिन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसमें वैदिक, संस्कृत, पाली, पैशाची, मागधी, अर्धमागधी, शौरसेनी, महाराष्ट्री, अपभ्रंश, प्राचीन राजस्थानी, प्राचीन गुजराती तथा पंजाबी, ब्रज आदि भारतीय आर्य भाषाओं के शब्दों के अतिरिक्त अरबी, फारसी और तुर्की शब्दों की अनोखी खिचड़ी तैयार मिलती है तथा देशज शब्दों की भी एक बड़ी संख्या है। परंतु इस काव्य में कई शक्तियों के अवान्तर में प्रक्षेपों का घटा घटाटोप होते होते भाषा का रूप और भी अधिक विकृत हो गया है। अनेक शब्दों के संस्कृत से लाकर आधुनिक काल तक जितने रूपांतर हुए हैं, उनका प्रयोग रासों में मिल जाता है। अब उपर्युक्त कथन के आधार पर हम चंद के विविध भाषा विषय ज्ञान का परिचय प्राप्त करते हैं। कवि ने स्वयं ही आदि पर्व के छंद संख्या नंबर चौरासी में अपने आप को छह भाषाओं का ज्ञाता बतलाया है। जैसे उसमें लिखा है, उक्ति धर्म विशालस्य राजनीति नवम रसम षठ भाषा पुराण च कुराणम च कथितम मया। चंद ने षठ भाषा क्या है इस बात को स्पष्ट नहीं किया, तो भी षठ भाषाएँ ये हैं, जैसे है संस्कृत है, प्राकृत है, अपभ्रंश, पैशाची, मागधी और सौरसेनी। इन भाषाओं के शब्दों को ही ग्रहण करके चंद्र ने पृथ्वीराज रासो ग्रंथ का प्रणयन किया है। भाषा सूत्र का प्रज्वलन उन दिनों खूब था। नवीं सदी के रुद्रट कवि ने इस षठ भाषा सूत्र को अपने ग्रंथ काव्यालंकार में भी बतलाया है। उन्होंने कहा, भाषा भेद निमित्तः षोडा भेदोऽस्य संभवति प्राकृत संस्कृत मगध पिशाच भाषा एज शौरसेनी च।
षठो अब षठो सूत्रम भूमिभेदम देशाविषादम भ्रंशम। तो इस प्रकार से आचार्य वाणभट्ट वाग्भट्ट ने भी अपने ग्रंथ वाणभट्ट अलंकार में इन भाषाओं को वर्णित किया है। उस काल में साहित्य तथा बोलचाल दोनों में ही उपर्युक्त षट भाषाओं का प्रचलन होता था। अतः चंद के षट भाषा प्रयोग प्रयोग से अभि, प्रयोग से अभिप्राय इन सभी भाषाओं के प्रयोग प्रयोग से है। सभी भाषाओं का उनमें प्रयोग किया गया है। रासो में प्रयुक्त भाषा का सर्वप्रथम अध्ययन पाश्चात्य विज्ञान, पाश्चात्य विद्वान श्री एफ एस ग्राउज ने किया था और उसके पश्चात भी कई प्रयास किए जाते रहे हैं। आज तक जितना भी भाषा संबंधी कार्य हुआ है, उसके आधार पर रासो की भाषा के संबंध में हम चार मत महत्वपूर्ण मानते हैं। जैसे रासो की भाषा अपभ्रंश और डिंगल भाषा, पिंगल भाषा, डिंगल भाषा कहते हैं राजस्थानी भाषा को, और रासो की जो भाषा है, पिंगल भाषा है, उसे वह ब्रज है और रासो की मिश्रित भाषा। इसको हमने चार भागों में बांटा है। रासो की भाषा अप अपभ्रंश, डिंगल अर्थात राजस्थानी, पिंगल, ब्रज और उसकी मिश्रित भाषा। अब हम रासो की भाषा के बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। विद्वानों ने इस कृति को हिंदी की रचना न मानकर अपभ्रंश की रचना माना है। संदेश रासक एवं चंद्रकृत पृथ्वीराज रासो समकालीन रचनाएँ हैं। उन दोनों में प्रयुक्त भाषा में अद्भुत समानता दृष्टिगोचर होती है। इस आधार पर कह सकते हैं कि पृथ्वीराज रासो की भाषा अपभ्रंश है, न कि हिंदी पुरातन प्रबंध संग्रह नामक ग्रंथ के संकलनकर्ता ने भी रासो की भाषा को देशी प्राकृत भाषा कहा है। देशी प्राकृत भाषा से उनका अभिप्राय अपभ्रंश से ही है। मुनि कांति सागर ने विशाल भारत भाग अड़तीस अंक पाँच में, जो कि 1946 में प्रकाशित हुआ था, उस लेख के आधार पर रासो की भाषा अपभ्रंश घोषित की है और मथुरा प्रसाद दीक्षित ने भी रासो को अपभ्रंश ही माना है। यह निर्विवाद है कि रासो बारहवीं शताब्दी में बना है। उस समय की भाषा मिश्रित थी, अतएव पृथ्वीराज रासो का भी प्राकृत मिश्रित भाषा में निर्माण हुआ है।
दीक्षित जी का प्राकृत मिश्रित भाषा से अभिप्राय अपभ्रंश से ही है। और डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी भी इसकी इसकी भाषा को अपभ्रंश बताते हुए कहते हैं, दसवीं से चौदहवीं शताब्दी का काल जिसे हिंदी का आदि काल कहते हैं, भाषा की दृष्टि से अपभ्रंश के बढ़ाव को कुछ लोग उत्तरकालीन अपभ्रंश कहते हैं और कुछ लोग पुरानी हिंदी। बारहवीं शताब्दी तक निश्चय रूप से अपभ्रंश भाषा ही पुरानी हिंदी रूप में चलती थी। संदेश रासक उसी प्रकार के अपभ्रंश बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी में लगभग, अर्थात उसी समय जब पृथ्वीराज रासो लिखा जा रहा था, रचित हुआ था। रासो कुछ उसी ढंग की भाषा में लिखा गया होगा। अब सुनीति कुमार चटर्जी हैं और दशरथ शर्मा हैं, उन्होंने भी रासो की भाषा को अपभ्रंश ही माना है। दूसरा है रासो की रासो की भाषा डिंगल अर्थात राजस्थानी। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने अपनी कृति हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास में पृथ्वीराज रासो की भाषा को डिंगल बताया है। डॉक्टर दशरथ शर्मा ने कतिपय निबंधों में रासो की भाषा को अपभ्रंश बताया तथा परवर्ती अन्य निबंधों में उन्होंने इस भाषा को प्राचीन राजस्थानी तथा डिंगल बताया। उनकी मान्यता है कि अपभ्रंश एवं डिंगल में कोई अंतर नहीं। उन्होंने कहा, इन प्रदेशों की देसी, इन प्रदेशों की देशी भाषा में रचित राजस्थान के सम्राट और सामंतों की गौरवमयी गाथा को हम चाहे अपभ्रंश की कृति माने, चाहे प्राचीन राजस्थानी की देशी भाषा की। इसमें वास्तविक भेद ही क्या है? और मोतीलाल मेनारिया ने प्रारंभ में तो रासो की भाषा को डिंगल बताया था, पर राजस्थानी भाषा और साहित्य नामक निबंध में उन्होंने रासो की भाषा को राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा बतलाया है। आगे रासो की भाषा पिंगल अर्थात ब्रज भाषा। अब नरोत्तम स्वामी हैं, उन्होंने पृथ्वीराज रासो की भाषा को डिंगल अर्थात डिंगल बतलाने वाले विद्वानों के तर्कों का खंडन करते हुए उसे पिंगल की रचना बतलाया है। उनका मत है कि इन विद्वानों ने न तो डिंगल को देखा और न पिंगल की इन रचनाओं का अध्ययन ही किया। और डिंगल क्या है, इससे अपरिचित होने के कारण इन पिंगल रचनाओं को डिंगल कह डाला, केवल इसलिए कि इनकी रचना राजस्थान में हुई। इस प्रकार मोतीलाल मेनारिया आदि विद्वानों ने रासों की भाषा के वाक्य गठन, शब्द चयन, प्रवृत्ति एवं व्याकरण आदि के आधार पर भी उसे पिंगल अर्थात ब्रज की रचना बतलाया है। अब इस इस क्रम में कई विद्वान ऐसे हैं जिन्होंने इस भाषा को पिंगल बतलाया है। उनका कहना है, यहाँ तक कि जो जॉर्ज ग्रियर्सन थे, उन्होंने भी इस भाषा को पिंगल अथवा ब्रज भाषा बतलाया है। इसमें ब्रज भाषा का रूप इस प्रकार से द्रष्टव्य है। मनहु काम कामिनी रचीय रूप की राशि, पशु पंछी सब सोहिनी सुर नर मुनियर पास। दूसरा है, सम बनीता वर बंदी चंद जंपिय कोमल कल, सबद ब्रह्मा उही सत्य अपर पावन कहीं निर्मल। इस प्रकार से इनके आधार पर उसको पिंगल बतलाते हैं। रासों की भाषा मिश्रित भाषा। डॉक्टर विपिन बिहारी त्रिवेदी ने रासों की भाषा को विविध भाषाओं का ग्रंथ कहा है। उनका कहना है कि इसमें वैदिक संस्कृत, पाली, पैसाची, मागधी, अर्धमागधी, शौरसेनी, महाराष्ट्री, अपभ्रंश, प्राचीन राज, राजस्थानी, प्राचीन गुजराती तथा पंजाबी, ब्रज आदि आर्य भाषाओं के शब्दों के अतिरिक्त अरबी, फारसी, तुर्की के शब्दों की अनोखी खिचड़ी तैयार मिलती है तथा देशज शब्दों की भी एक संख्या है। जैसे वैदिक शब्दों का प्रयोग किया गया जैसे पुहवी मतलब पृथ्वी, हथ्य, हस्त, है ना, रसस, राक्षस। और संस्कृत शब्दों का प्रयोग भी बहुत ज़्यादा, बहुत अधिक मिलता है इसमें। जैसे है इसमें मनोह कला शशिभान कला सोलह सौ बन्निया, बाल बेस शशिता समीप अमित अमित्र रस, रस पिन्नय, विगस कमल शीघ्र भ्रमर मैन खंजन मृग लुट्टया, हीर कीर अरु बिंब मोती नख सिख अहिय गुट्टिय। इस छंद में प्रयुक्त कमल, भ्रमर, श्रृंग, हीर, कीर, नख, सिख, अहि आदि शब्द संस्कृत के हैं। इसमें पाली, पैसाची, शौरसेनी शब्द जैसे दिशी है, बेसुआ है, उद्देश्य है, और महाराष्ट्रीय शब्द शय शय है, और शुधा है, शिष्या है। अर्धमागधी के शब्द हैं नयर, सायर, भर। अरबी फारसी के शब्द भी हैं इसमें, जैसे लय चलियो सीताबी करी फारी फौजम परी पियम च पंच तह सेत चौजम। इस छंद में सिताबी, फौज, पीर तथा चौज आदि विदेशी शब्दों के शब्द भी किए गए हैं, शब्दों का प्रयोग किया गया है। पंजाबी शब्दों का प्रयोग भी है इसमें, सुनह सुंदरी बत्तरी भुजन पर परद्धि छाल। इसी प्रकार दूसरा है हाली हाली हल कन बज्ज मंज के हरि कुदा, संजय राय कुमार लोह लग्गा लूसंदा। और ब्रज भाषा के शब्दों का प्रयोग है, एक पहर में सावत प्यारे लोक हजार पांच तह मारे, ये सावत पृथ्वीराज प्यारे केते ईदल सकर बुहारे।
और संस्कृत के शब्दों का, प्राकृत भाषा के शब्दों का प्रयोग है। नमः समवायम सरब्बायम वायम नभो रुद्रम पायम वरदायम सायम, है ना। इस प्रकार से अनेक भाषाओं के शब्दों का इसमें प्रयोग किया गया है। अब इन विवेचन के, उपयुक्त विवेचन के पश्चात हम रासों की भाषा के संबंध में इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि रासों की मूल रूप में रचना अपभ्रंश भाषा में ही हुई होगी, परंतु कालांतर में जैसे जैसे उसके स्वरूप का विकास होता गया वैसे वैसे उसमें भाषा के युगीन रूपों का प्रयोग भी होता गया। यही कारण है कि उसके वृहद संस्करण में हमें ग्यारहवीं सदी से लेकर अठारहवीं सदी तक की विविध भाषा के रूपों का प्रयोग देखने को मिल जाता है। रासो एक विकसित विकसनशील महाकाव्य है। फलतः उसमें भाषा के प्राचीन एवं नवीन दोनों रूपों का मिश्रण प्राप्त हो जाता है। रासो में हिंदी इतर भाषाओं के शब्दों का प्रयोग खुलकर हुआ है। इसमें रहंदी, रहंदे, सूलदा आदि पंजाबी शब्दों का, अमीर, हमीर, शहर आदि अरबी फारसों का, अरबी फारसी के शब्दों का बहुलता से प्रयोग हुआ है। यथास्थान इसमें ब्रज, प्राकृत आदि शब्दों का प्रयोग भी देखा जा सकता है। समग्र रूप में रासों की भाषा स्वच्छंद होते हुए भी अत्यंत समृद्धशालीन एवं विकसनशील है, विकसनशील भाषा है।